नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए हैं आप लोगों की मूली, मतलब Muli Ke Parathe नहीं, Muli Ke Vada आज हम बनाएँगे। आप इसको सब में खा सकते हैं, लंच में खा सकते हैं, डिनर में, स्नैक में, सभी के साथ खा सकते हैं। बहुत हेल्दी भी है। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मजा लेते हैं। आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाएं ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले नए नए रेसिपी के लिए। और हमारे वीडियो के एक लाइक और शेयर कीजिए।
पहले एक बर्तन लेते हैं। हम यहाँ पर मूली लिए हैं, छिलका निकाल कर साफ करके मूली लिए हैं। अब इसको ग्रेटेड करते हैं। देखिए हम यहाँ पर ग्रेटेड कर रहे हैं। आप इसी तरह ग्रेटेड कर लिए मूली को। ग्रेटेड करने से देखिए ऐसा दिखता है मूली। हमारा ग्रेटेड हो चुका है। देखिए ये रहा हमारा ग्रेटेड किया गया मूली। अब मूली का पानी निकालेंगे। पानी निकालने के लिए हम यहाँ पर एक बर्तन लिए हैं। अब ये मूली को आप चाहे तो स्टेनर से स्टेन कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर हाथों से मूली को निचोड़ रहे हैं, इसका पानी निकाल रहे हैं। अच्छे से निचोड़ कर इसको सेपरेट कीजिए। इसी तरह हम बाकी मूली को पानी निकाल कर ऐसे निचोड़ लेते हैं। देखिए स्टेन किया गया मूली अब रेडी है। अब ये मूली के गांठ को थोड़ा हाथों से ऐसे खोल लेते हैं ताकि सब मसाला घुल मिल जाए, इसलिए हम यहाँ पर गांठ को खोल रहे हैं। कुछ चॉप किया हुआ हरी मिर्ची लिए हैं, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची powder, one tablespoon chicken masala, one tablespoon garam masala, two fourth काली मिर्ची powder, one tablespoon chaat masala, chop किया हुआ लहसुन, चॉप किया हुआ प्याज, चॉप किया हुआ फ्रेश धनिया, बेसन one tablespoon, rice flour three tablespoon. अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें बेसन को थोड़ा कम देना है, राइस फ्लोर को ज़्यादा देना है। हम यहाँ पर राइस फ्लोर हमारा हीरो है। हम ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें ये सबको अच्छे से हाथों से मिला लेते हैं। देखिए हमारा अच्छे से बैटर को रेडी कर लिए हैं। अब इसमें वन टेबलस्पून नमक डालेंगे, हाफ लेमन का जूस डालेंगे।
नमक डालने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी निकलता है, इसलिए हम कंसिस्टेंसी मेकअप करने के लिए यहाँ पर राइस का फ्लोर टू टेबलस्पून दे रहे हैं। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हम पहले नमक डालते तो मूली से पानी निकलता है, इसलिए हम यहाँ पर लास्ट में नमक को डालें। उसको मेकअप करने के लिए हम राइस का फ्लोर डालें, फिर इस फिर ऐसे गोल गोल गांठ बनाकर अब इसको दोनों हाथों से प्रेस करेंगे। देखिए दोनों हाथों से हमें इसी तरह धीरे धीरे प्रेस करना है। हमारा बड़ा अब थोड़ा थोड़ा हो रहा है। बनाते समय हमें अच्छे से चेक करना है ताकि उसके बेड़े के साइड से नहीं फटना चाहिए। देखिए हमारा बड़े अब रेडी है। इसी तरह हम बाकी बड़े को भी बना लेते हैं सेम प्रोसेस में। देखिए हमारा बड़े सब रेडी है। ये रहा लास्ट में छोटे से बड़े बड़े सब रेडी है। देखिए हमारा तेल गरम हो गया है। अब इसमें बड़े को डालेंगे, एक एक कर कर सब बड़े को यहाँ पर डाल रहे हैं। देखिए कितने अच्छे से बबल बबल हो रहे हैं, मतलब तेल अच्छे तरह से गर्म हुआ है। देखिए हमारा बड़े का एक साइड हो गया है। अब इसको पलटेंगे। हम यहाँ पर पलट दिए। हम जो पहले डाले थे उसका थोड़ा ब्राउन हो गया है। देखिए हमारा ब्राउन थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो रहा है। अब इसको थोड़ा थोड़ा ऊपर नीचे से पलटेंगे ताकि अच्छी तरह से पक जाए। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए। देखिए एक साइड तो हो गया है। अब इसको थोड़ा पलट देते हैं।
हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा ब्राउन करना है, नहीं तो जल जाएगा। देखिए हमारा बड़े अब रेडी है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, बाकी बड़े को भी निकाल लेते हैं। हमारे Muli Ke Vada अब रेडी है। आइए दोस्तों खाते हैं, बहुत टेस्टी है। देखिए हमारा बड़े अब रेडी है। आप इसको टमाटो सॉस से खाइए और ये आप पुदीना चटनी से खाइए, बहुत टेस्टी है दोस्तों। बहुत अच्छा स्नैक्स भी है। उसके साथ साथ आप इसको मील में भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी है।
आप हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। नए नए रेसिपी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग।
आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाएं ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले नए नए रेसिपी के लिए। और हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। Thank you for watching.